तो आज के लेक्चर में हम तीन सक्सेस्फुल पिस्ट मैनेजमेंन स्टोरीज के बारे में डिस्कुस करने वाले हैं हमें बहुत सारी IPM methods के बारे में पढ़ाता जैसे biological, cultural, physical, chemical, biotechnological, legal etc. बहुत सारे इन इन देस लेक्चर विंद वी सी इस स्टोरीज तो फाइनले हमें पता चलेगा कि यह में प्रिकली प्रीपी और काक्टस, screw moth या screw worms और तीस राइ पुशबल poly cropping ठीक है इसको हम एक एक करके देखेंगे एक है prickly pure cactus यह prickly pure cactus जो है यह तो एक variety of cactus है जैसे आप first picture में देख सकते हो ठीक है और इसका scientific name है acacia harpofila ठीक है और यह acacia और यह cactus का main introduction का reason है एक die industry establish करने ठीक है so australia है ठीक है australia में एक town है इसका नाम है queensland ठीक है so queensland में government जो है so it has thought of establishing a cocanal industry बसकल cocanal industry का मतलब है एक die industry है जैसे आप second sorry third point में देख सकते हो introduced in 1880s to establish a cocanal industry ठीक है तो यह cocanal industry का मतलब है एक die industry है ठीक है तो आप सो like you have a doubt कि यार यह die industry और अपंशिया का relation क्या है let me explain you ठीक है तो यह cactus का main introduction है die industry है ठीक है the reason है यह cactus पे एक पेस्ट जो है इसका नाम है मेली बग ठीक है so on this cactus there is a pest which feeds on this cactus मेली बग एक पेस्ट है which will feed on this ठीक है so अगर हम मेली बग को फिंगर के बीच में crush करेंगे so we can get a red color a kind of a thing जैसे आप थर्ड पिक्चर में देख सकते हो और लेप में जूम इतन है ठीक है you can see in the third picture एक red color जैसे है so this red color can be used as dye ठीक है so so for this red color only they have established a cocainal industry ठीक है so so ये है ये ये cactus का introduction का brief history है ठीक है so this cactus was introduced in 1880s for the cocainal industry ठीक है वो लोगों ने introduce किया था और मेली बग इस started feeding on it and at the same time they have started extracting the dye ये सब ठीक चल रहा है लेकिन जैसे 9 to 10 years के बाद क्या हुआ कि we know the growth of apanxia जो है तो बहुत fast है जैसे आप last picture में देख सकते हो एक diagrammatic picture है apanxia का so apanxia में ये oval shaped structure जो है इसको हम pad कहते है ठीक है so ये pad जो ही है तो एक विजिटेटिव अमोर अफ ग्रोथ है ठीक है जैसे इस पैट इफ इट फॉल्स on the ground इसका ग्रोथ इतना fast है कि it start propagating and it grows on its own ठीक है तो ये एक disadvantage है क्यूंकि हम हम ये cactus को एक hectare या एक एकर में ग्रोव कर रहे थे ठीक है so so grow करने के बाद मीली बक्स इसके बाद हमें डाइबी मिल रहे थे लेखिन दो मुमेंट या ताइम वेन इस अपंशिया आ ओवर ग्रोविंग मतलब डिजाय लेवल से इसका पॉपुलिशन बहुत ज्यादा हो गया बहुत जैसे आप सेकंड पिक्चर ग्री कलर जैसे पिक्चर है ना दो सेकंड पिक्चर लिट में जूम इन ये पिक्चर देके 1920 में मतलब अलमोस्ट 10-20 यह हो गया इस्टाबिश करने के बाद सो यह जो है ओवरली पॉपुलेटेड प्रिक्ली प्योर कैक्टस है क्योंगी इसका ग्रोथ बहुत ज्यादा है और अलसा इसेम ताम इन्वार्मेंटल कंडिशन जो है हुमिडिटी टमपरेचर यह सब फेवरबल है इ इसके वजे से इसका ग्रोथ भी अन renewal हो गिया तो उते हुझी लोदी मेंस ऐसे ग्रोथ खह गार क्योंकि उस टाइम पर नौलेज जो है प्लाइंस पर यह तो बहुत कम है, okay, so they started breaking them and throwing them. लेकिन यह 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 भी एक तरिके के advantage है, ना पंक्शिय के लिए, because if they break the pads, if the pads fall on the soil, again they will grow, इसका regrowth हो जाएगा, यह भी एक advantage है पंक्शिय के लिए, लेकिन this was not known to the people, जै कि इसके वाजे से फिर सा इसका पॉपलेशन ओर हो गया, मतलब इस बीन इंक्रीजिग, ओर पॉपलेटर हो गया इसके वाजे से So, the people have started doing many many control techniques जैसे आप देख सकते हो, digling up, birding कर रहे हैं, crushing भी कर रहे हैं, जैसे horses के legs के नीचे रकर they used to crush them and also, वो लोग chemically भी control कर रहा था, like you can see in the second picture जैसे एक chemically tank है, so, वोस टांग में वो लोग, they used to fleet with the arsenic pentoxide तो ये arsenic pentoxide भी, it's of no use at all, क्योंकि इसका population इतना ज्यादा है और population के अलावा, environmental conditions जो है, बहुत favorable है अपंटिया के लिए, so, this is the reason, it was really hard to control even with the chemicals also, जैसे, even they have completely occupied the houses also, let me show you the picture, जैसे आप इस picture में देखिये, black and white picture में, ये तो थोड़ा सा ब्लार है, but you can see, एक गर है और और गर के आगे पीछे सब अपंटिया है, मतलब इस प्रिकली प्यर कैक्टस है, आप देख सकते हो, मतलब इसका population कितना, जैसे आपंटिया आउस्टेल या के लिए नेटिव नहीं है, जैसे ही ये प्रिकली नेटिव के लिए नेटिव नहीं है, because it was been introduced from other states. So, what they did is finally the scientists, they went to other states and they have contacted them that Australia has overpopulation in Australia, we can't be able to control it. So, what we should do? So, this time, people had a suggestion that we have a biocontrol agent, such as natural enemies. I mean, I will give you a beneficial insect, so you can breed it and release it into your places where apunctia is growing. I mean, that beneficial insect, it will completely destroy the apunctia. So, they have told that. So, our Australians, scientists, they brought that insect. But, they brought two insects. One is Drab Brown Moth, which you can see in nature in the picture. First picture is Drab Brown Moth, and its scientific name is Tactoblacist Tactorum, and the second is Orange Moth. So, these are both apunctia's natural enemy. They will control this apunctia, because apunctia is a kind of weed, as we can say it, because its population has become so overpopulated, that it started really bothering the people. So, these are two biocontrol agents. So, this moth will lay its egg on the pad of the apunctia. So, when the larvae come out of their eggs, so, again, this larvae protrude into the pads. After that, they will start destroying it. So, these two pests are natural enemies, Drab Brown Moth and Orange larvae. So, in comparison, this Drab Brown Moth was very effective. Reason is, this is target specific. This means, this Drab Brown Moth, its main enemy or main food is only apunctia. It means, it is a prickly pear cactus. But, it is not a target species for this orange larvae. It started eating cultivated crops also. So, they have completely eliminated this orange larvae. So, this Drab Brown Moth has become a bio-agent to control the prickly pear cactus. So, by 1932, so, all the pure cactus, they were completely destroyed. As you can see in this picture, this is before the introduction of the moth, and right hand side after the introduction. You can see that its action is very fast. It means, the death of destroying action. Okay? So, this Cactoblastisk Cactorum, it was a huge success. So, this is a success story. So, this Cactoblastisk Cactorum is an IPM. because, at that time, people used chemicals too. And crushing, burning, all these chemicals used. But, there is no benefit. So, when they introduced this bio-agent, this Drab Brown Moth, it was a huge success. So, this is a heparically pure cactus and cactus moth story of Australia. And, I mean, the Queensland of Australia. Okay? And, the other interesting story is Screwworm. So, this is North and Central America native. Okay? So, this Screwworm, this is basically feeds on the flesh of the Womblet animals. Humans, livestock, wildlife, etc. But, it has nothing to do with the plants. Nothing to do with the plants. Lekin, it used to feed on the humans. Basically, flesh. Okay? This is very complicated. So, in order to control this, in 1930, Edward F. Nippling and Raymond C. Bushland are both scientists. So, they have invented a control. This control is basically biotechnological method of IPM. Its name is sterile technique. So, its complete name is sterile male technique or sterile insect technique. So, in sterile insect technique, basically, male insects will make them sterile. So, if the male insects are sterile, so, when the male and female insects mate, so, what is the use? The offsprings, they will also be sterile. So, if the offsprings are sterile, they can't mate with each other. If they mate, they will also be sterile. So, if the population is sterile. So, this is sterile insect technique. So, that means, the population will be decreased and later, the population will be zero. This is sterile insect technique. This is the main theme. So, if you are thinking, like for example, I will tell you a story, about how this sterile insect technique was made. कि from a field scientists now they used to collect thousands of male insects ठीक है so वो लोग thousands of male insects collect करने के बाद they used to sterile them ये तो एक टेक्निक है दूसरा टेक्निक है एक या दो इंसेक्स को collect करने के बाद they used to sterile them so sterile करने से क्या होगा off-spring की sterile insect होगा हाँ जी बिलकुल है ना so they used to breed that off-spring they used to breed that sterile insects so sterile insects को breed करने से result क्या होगा sterile insects ही होगे sterile off-springs भी होगे of course in this case में thousands and thousands of sterile off-springs होगे so they will release these thousands of sterile male सिर्फ मेल ही होगे सिर्फ मेल ही होगे so they will release these thousands of sterile male insects from a plane into a field क्योंकि field में ही ना the insects population होगे so they will release the sterile male into the field from the plane so male insects आने के बाद क्या होगे of course mating होगे so mating होने से result क्या होगे सिर्फ पुर्पिर्टेल फीमेल प्लस प्लस स्टेरायल मेल is equal to of course of course half of the population होगा फ्रटेल और दूस्राहाफ होगा sterile एगेंड फिर से मेंटिंग होगा. इस बार सारा स्टेरायल होगे. सो स्टेरायल-स्टेरायल मेंटिंग करने से क्या होगा? सेवस्ट आगेंद नहीं होगा. मतलब पॉपपलेशन होगा 0. ठीकियो इस केस में ग्राइड़ोली इंसेक का population कम होने जाएगा तो फाइनल होगा जीरो तो यह स्टराइल इंसेक्ट टिक्निक एस आई टी कम में रोल ठीके जैसे आप इस पिक्चर में देख सकते हो हम स्टराइल इंसेक्स को मास्ट रेइंग खरेंगे तो मास्ट रेइंग करने के बाद विल रिलीज देम फ्रम के बाद फी मेल के बीच में मेटिंग होगा तो फिर यह स्टराइल इनसेक्ट टेखने का में थीम ठीके तो मतलब इस रिसर्च में तीन वीक्स होने के बाद स्टेराल इंसेक्स का पॉपलेशन हो गया 84% स्टार्टिंग में स्टेराल इंसेक्स होगा है जीरो तो प्लेन से रिलीज करने के बाद मतलब स्टेराल इंसेक्स सो मेटिंग होने के बाद स्टेरिलिटी ओफ बिंग जो हो गया 84% सो फाइनली लास्ट वीक ने या फोर्थ और फिंग ने कम all the offsprings है sterile और इसका नेक्स ने का नेक्श पॉटलेशन होगा 0 कि स्टेराल इंसेक्स आ का ने प्रूडूस ने रीलीज दी तो दी निपलिंग और रेमॉंट सी बुष्लेंट, ठीक है, so this is about the second story, और थीसरा बहुत इंपर्टन स्टोरी है, पुष्पुल पॉली क्रोपिंग, this is the most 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 important story, so यह पुष्पुल पॉली क्रोपिंग एक एक एकलोचिकल मैनेजमेंट है, मतब जैसे हम एक फील्ड में सिफ एक ही क्र क्रोप को ग्रोप करेंगे, जैसे मेज हो, वीट हो, सोर्गम हो, कुछ भी, लेकिन इस केस में, एक सी ज्यादा क्रोप को ग्रोप करेंगे, जैसे पुष्पुल पॉली क्रोपिंग में, हम तीन क्रोप को ग्रोप करेंगे, एक है हमारा मेन क्रॉप जैसे, for example, मानलो मैस, तिस मोरियम चैसे आप इस पिक्चर में देख सकते हो तो ने किने पीछाआ ग्सित होड MR राप के उस को चोड़ अपर्टंस नहिते अपर्ट हैं पुछ्पल पुली क्रोपलिॉ बलेकीन व लेकिन नेपिकीड ग्रास और देश्मॉर्यम कप इंपोर्टंस दियूती ज्यली अगर मैं स्टोरे जैसे बोलू, आफ्रिका में दो चीजों से क्रॉपलोस बहुत ज्यादा है, एक है वीड, दूसरा है इंसेक्ट या पेस्ट, वीड है स्ट्रिगा वीड और पेस्ट है स्टेम बोरर, सो यह दोनों का कॉंबनेशन, मतलब यह दोनों मिलके, क्रॉपलोस कितना ज्यादा है, कि लिटरली आफ्रिकांस, आथे स्टार्ट लूजिंग देर मनी, ठीक है, सो इसके वजे से, इंटरनेशनल सेंटर ओफ इंसेक्ट फिजियोलोजी एंड एक एक एंवर्मेंट फ्रेंडल इसका नाम है पुष-pull पौली क्रॉपपि मतलब पाता चल रहे है पुष-pull इन दोनों का स्रापजी है पुष-पुष और पुषियो अ मतलब इन दोनों के स्ट्राटजी है, एक फुषण पूल सेína मतलब, यह इन दोनेशन, ञावी है मार नीज है एक मी चोवा फोतरा द में पिंट हमंआरा ऑफ प्यंट के बोट्स आप अर आप मीच्छा है मेर्च मैं फॉंस ब्लाक समयने सित्विक्षर में कि नेपीय ग्रास हैा भी सब्लाकिन जोषिंट भी समें हमारो नुनस समस्रा इन इपरिंट सेविए देखेंगे एक मेस मतलब दो मेज के बीच में मतलब एक दो मेज रोस के बीच हम डिस्मोडियम को सो करेंगे और फील्ड के बॉर्डर में हम नेपियर ग्रास को सो करेंगे ठीक है तो इनका में रोल क्या है कि जैसे मान लो पहले हम पेस्ट के बारे में बात करेंगे बारे में बात करेंगे तो यह स्टेंब बोरर मतलब एक फर एंपल जैसे में इस केस में विच में डिस्मोडियम एक रोव अम एक में एक में रोव और दूसरा में इसका रो के बीच में Dysmodium जो है तो यह Dysmodium में एक प्रोपर्टी है ठीक हो इसका प्रोपर्टी है इत्व प्रोपर्टी हें, it will produce a kind of smell That smells these insects don't like at all they literally hate the smell ठीक है, तो यह smell के वज़े से यह पुष दा stem borer away from the main crop मतलब इसकेस में देस्मोरियम काम काम है पुश पुशिंग अवे दा स्टेम बोरर ठीक है सो देस्मोरियम काम है स्टेम पुशिंग अवे तो इफ देस्मोरियम पुशिस अवे देस्टेम बोरर विल इस्टेम बोरर विल इस्टेम बोरर विल गो अफ्कोर्स नेपियर ग्रास, क्योंकि यह बॉर्डस में नेपियर ग्रास है, है ना, so when this tambourer goes to the नेपियर ग्रास, इस केस में क्या होगा, कि it will lay eggs on the नेपियर ग्रास, ठीके, so when it lays on eggs, so eggs होगा लार्वा, so larvae should eat something, so larvae starts feeding on the नेपियर ग्रास, नेपियर ग्रास तो medicinal है, मतलब हमारे लिए तो medicinal है, लेकिन पेस्ट के लिए तो toxic है, so since it is toxic to them, ultimately the larvae dies, मतलब इस केस में क्या होगा, देस्मोडियम, it has pushed the stem borer, नेपियर ग्रास, it has pulled it, come to me, feed on me and die, literally it's inviting to die, मतलब इस केस में pull, okay, देस्मोडियम है push, और नेपियर ग्रास है pull, so now we'll see, इस पराग्राफ को देखेंगे, so this technique involves attracting the stem borer with the trap plants, trap plants का मतलब हमें नेपियर ग्रास है, मतलब इस केस में नेपियर ग्रास, जो है, it is attracting our stem borer, like come, come and feed on me, it's attracting them, at the same time, देस्मोडियम, it is pushing, go away, don't come here, go away, मतलब it's pushing, the stem borer towards the नेपियर ग्रास, so, so, देस्मोडियम का काम है pushing, और नेपियर ग्रास का काम है pulling, तो ये है push, pull, polycropping का strategy, ठीक है, so, so, इस केस में, ये मेंस का कुछ रोल है, कुछ ने, बस, it is being protected, ठीक है, so, ये है push, pull, polycropping, हाँ, और ये नेपियर ग्रास और डेस्मोडियम का, एक और importance है, हम इसको फॉर्डर क्रॉप्स जैसे भी हम यूज कर सकते है, नेपियर ग्रास को, मेडिशनली हम यूज कर सकते हैं, जैसे हम oil को extract कर सकते हैं, अपार्ट फॉर्डर हम इसको, ये फॉर्डर पपस भी हम यूज कर सकते हैं, और दूसरा हा, मैंने वीट के बार में पताना बूल गया, तो, so, so, we got to know how the pest is controlled, push-pull जैसे, और स्ट्रिगाव वीट को भी हम control कर सकते हैं, जैसा आप देखियें, सेकंड पिक्चर में, ब्लाक और बाइट के फी, बिसाइड पिक्चर है, ये हैं, वीट के बीच में, ये स्ट्रिगाव वीट, ये रिली ट्रॉबल फॉर्ट ग्रोथ, ये है, ये र काम यह थाइपियायो ना में, इस पॉलीच्रॉप ञेयरो उस्त पॐलीच्रॉप जाँच्ण», वीट में, ये रिवीट चर्म ना का मी और या यह थाइपियाव वीट, लेकिं नपिराग्रस का है यह काम है पुलिंगे मतलब एत्रैक्टिंग दस्धरंबोरर and लेटर किलिंग इट ठिक है तो आप लास्स्थ पिच्छो को भी देख सकते हो कि हम बॉडर में नपिय ग्रास को सुख और में क्रॉप होगा or main crop ke beach may dusmodym hoa so so this modem will push away the stem borer or napier grass will pull the stem borer okay so this is all about poly cropping guys I have told this poly cropping with so much I mean I am telling you so many times there's a push pull because this is really most important sometimes we can we confuse also okay so this is all about today's lecture three successful stories and i hope you've learned that how we can implement them how we can implement these methods because learning and learning is very easy but implementation we should really know how it is used that's why i have prepared a video on the successful story so that you can know how they are implemented this is polycropping this is a cultural method and sterile insect technique is biotechnological and biological combination because biotechnological means sterile and we are releasing it in the insect and release it or screw worms and this is a prickly pear cactus because we are introducing a natural enemy so this is all examples and this story is very interesting and you will give a lot of knowledge so this is it guys from today's lecture so thank you for watching if you have any queries you can ask us on our instagram page or you can post in the comment section also if you really like this video please subscribe to our channel so that you can get the daily notifications of the every video we upload yes and also if you uh you can download this ppt from our telegram channel go for agriculture so thank you for watching take care bye bye